पारडी पुलिस कर्मियों द्वारा एक व्यक्ति को गंभीर जख्मी किया गया, जिसके पश्चात उसकी मौत हो गई। इस मामले को लगभग एक महीना पूरा हो गया है, लेकिन अब तक प्रशासन द्वारा जिस वित्तीय मदद का आश्वासन दिया गया था उसे पूरा नहीं किया गया है। ऐसा वक्तव्य विधायक कृष्णा खोपड़े ने किया। इस वक्त उन्होंने कहा कि इस संबंध में उन्होंने पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार को निवेदन सौंपा है। अगर इस पर गंभीरता नहीं दर्शाई गई तो भाजपा की ओर से आंदोलन किया जाएगा।
मनोज ठोकर पुलिस की बेरहम पिटाई से ये अपंग लड़का सात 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 को इसका देहांत हुआ और उसके बाद लगातार पुलिस कमिश्नर हो, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी हो, गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल हो, इनको भी लगातार हमने निवेदन दिया, उनसे चर्चा किया और इन सब लोगों ने बोला, पुलिस कमिश्नर से सभी लोगों ने बोला था कि ये परिवार को हम आर्थिक मदद भी देंगे और उनके पत्नी को हम नौकरी भी देंगे। एक महीना होने के बाद भी अभी तक इस प्रक्रिया इसकी प्रक्रिया शुरू अभी हुई नहीं और इसीलिए हम पुलिस कमिश्नर से मिलने के लिए आए, उनको निवेदन दिया है क्या ताबड़तोड़ आप इसके ऊपर, क्योंकि पुलिस कमिश्नर को ये अधिकार रहता, परमानेंट नौकरी नहीं दे, डेली वेजेस के ऊपर नौकरी दे सकते, ये अधिकार है। इसके दो उदाहरण मैंने उनको बताया, एक एनआईटी का उदाहरण बताया, एक महानगर पालिका का उदाहरण बताया कि एक जगह मृत्यु हुई थी और एक जगह एक लड़के का हाथ कटा था। दोनों जगह उनको, उनके लोगों को नौकरी दिलाने का काम मैंने उस समय किया था और इसीलिए उस, उस धरती के ऊपर आपको अधिकार है तो आप अपने अधिकार का वापर करके उनको नौकरी दो, नहीं तो ये प्रस्ताव शासन को भेजो, वहाँ हम लोग फॉलोअप लेंगे। परंतु एक महीना हो गया, इसकी प्रक्रिया उन्होंने अभी तक किया नहीं था। लेकिन आज निवेदन देने के बाद हमने अंतिम उनको निवेदन दिया हुआ है कि इस महीने के अंदर आप सब ये प्रक्रिया पूरी करके शासन स्तर पे होगा तो शासन स्तर पे निर्णय लो, तुम्हारे स्तर पर होगा तो तुम्हारे स्तर पे ये निर्णय लो और इसकी प्रक्रिया करो, नहीं तो हम आने वाले अगले महीने में हम अपना भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आंदोलन की भूमिका को हम आगे बढ़ाएंगे। नंबर दो के इतनी बड़ी घटना घटने के बाद यानी nagpur जिले के पालक मंत्री ने अभी तक उनके परिवार को विजिट नहीं दिया, शिवसेना का कोई नेता नहीं आया, राका का कोई नेता नहीं आया। इतनी बड़ी घटना घटने के बाद वो नितिन जी गडकरी जी ने उनके परिवार को भेंट दिया, फडणवीस साहब ने उनके परिवार को भेंट दिया, एक आर्थिक रूप से उनको दो भाजपा करके दो लाख का हमने चेक दिया, फिर भी इस सरकार का एक भी मंत्री नहीं आना और इतनी बड़ी एक अपंग लड़का, आंखों से दिव्यांग लड़का जिसकी पुलिस की बेरहमी से पिटाई होके वो गुजर गया, फिर भी इनकी ये सरकार की आंख अभी तक नहीं खुलती, एक भी मंत्री ने विजिट नहीं देना, यानी ये राज्य का हमारे सबका दुर्भाग्य है कि इस प्रकार के नेता हमको मिले। और इसीलिए अभी आज हमने स्पष्ट रूप से पुलिस कमिश्नर को लेटर में भी हमने लिख के दिया कि इसके ऊपर आप ताबड़तोड़ कार्रवाई करो, अन्यथा हम आगे के हम अपना जो प्रोसीजर रहेगा आंदोलन का वो हम करेंगे।